आज हम व्यांजन य के बारे में पढ़ेंगे व्यांजन यह यह से यह, यह मीस दिस, अगर हम एक चीज के बारे में बोल रहे हूं तो दिस यूज करते हूं यह से यह, यह मीस अगर बहुत सारी चीजों के बारे में बोल रहे हैं तो यह मीस दिस यूज करते हैं यह से यंत्र, यह से यंत्र, यंत्र मीज ग्याजट, for example, laptop is one gadget, यह से यांत्रिक, यह से यांत्रिक, जैसे कि बाइक, बाइक हम देख सकते हैं, कि उसके अंदर भी इंजिन्स वगरा होते हैं, यह से यात्रा, यात्रा मीज जर्नी, अगर हम कही जा रहे हैं, मितलब, जो जर्नी में जो लोग है, उन्हे हम पासंजर कहते हैं, यह से यूवफ, यूवफ, यूवफ मीज यंग बॉय, यूवथ, यूवथि मेंज यंग गर्ल, यवसे यहा, यहा, यहां मीज, यह से युक, युक means the era, means अगर डाइनसार के जमाने में हम थे युक अलग था यह से योध्ठा, यह से योध्ठा means warrior, यह से युध्ध, युध्ध means warrior यह से याक, यह से याक, यह से योगा, यह से योगा, हमें रोज प्रुबह उठकर योगा करना चाहिए तो बच्चो, अब हम यह निकालते कैसे हैं, वो सीखेंगे, ओके यह निकालना बहुत आसान है अगर आप सभी वेंजन की रोज प्राक्टिस करेंगे, तो आपको लिखने और बोडने के लिए आ जाएगा ओके, फर्स्ट, एक स्क्लेपिंग लाइन ड्रॉर किजिए, ओके यहां से एक लेफ्ट कर्व, ठीक है और यहां से लेके ऐसे एक अप कर्व एन बन, स्टैंडिंग लाइन, इस अप कर्व को यह स्टैंडिंग लाइन जोडनी चाहिए, ओके जोडनी चाहिए लेफ्ट कर्व, अप कर्व, स्टैंडिंग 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 लेफ्ट, अप स्टैंडिंग यह से यज्य एक स्लीपिंग, कर्व, कर्व, स्टैंडिंग स्लीपिंग, कर्व, कर्व, स्टैंडिंग यह से यज्य जब भी आप लिख रहे होंगे तो बूलते बूलते लिखें, ओके तो बच्चों आपका होमवर्क है पेज नेबर 66 और पेज नेबर 67 7. Thank you. Have a great day.